जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे इस चैनल next aim आपका स्वागत है। देखिए उत्तराखंड लोक सेवा आयोग, उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा executive officers and tax and revenue inspector examination 2023 का 28 अगस्त 2023 को नोटिफिकेशन अपडेट कर दिया गया है। अगर बात करें तो अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा के लिए 28 अगस्त 2023 को नोटिफिकेशन यहाँ पर अपडेट कर दिया गया है। जो भी आपके फॉर्म भरने के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगा शॉर्टली रूप से इस वीडियो के अंतर्गत आपके लिए प्रोवाइड करने की कोशिश की जाएगी। इससे पहले हम आगे बढ़े, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल next aim को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जो भी कंटेंट, जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाता है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम पर उपलब्ध हो जाएगा। अगर बात करें बेसिक सा चीज़ मैं बताऊंगा कैसे आपको फॉर्म भरनी है। आपको क्या करना है, पी गूगल पर सर्च करना है P S C dot U K dot G O V dot in, तो आपको इन्फॉर्मेशन वहाँ पर पूरा पी डी एफ मोड मिल जाएगा। ठीक है, देखिए executive officer and tax and revenue inspector examination 2023, Hindi में बोलते हैं अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा 2023। विज्ञापन जो है नोटिफिकेशन अपडेट किया गया है 28 अगस्त तक। आपका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का 18 सितंबर 2023 के रात के 12 बजे तक आप फॉर्म भर सकते हैं। फीस आप डेबिट क्रेडिट नेट बैंकिंग जो भी फैसिलिटी आपके पास में है आप उससे क्या कर सकते हैं, 18 सितंबर 2023 तक रात के 12 बजे तक आप फॉर्म फीस पे कर सकते हैं। लगभग 50 पेज का पीडीएफ है। नो, जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है जो आपके फॉर्म भरने के लिए जानने के लिए, वही अब मैं यहाँ पर बात करूंगा। फॉर्म कैसे भरनी है, जैसे कि मैंने कहा कि आपको गूगल में सर्च करना है P S C dot U K dot G O V dot in पर जाना है और आपका पोर्टल वहां पर स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ आप समझ गए होंगे। देखिए क्या चीज़ निकल के आ रहा है। अगर वैकेंसी की बात करें तो टोटल 63 पोस्ट है। रिक्तियों का विवरण की बात करें तो अधिशासी अधिकारी नगर पंचायत शहरी एवं विकास विभाग के अंतर्गत पे टोटल कितनी पोस्ट हैं, इसी के अंतर्गत पे रिक्तियों की कुल संख्या 63 है। रिक्तियों की संख्या घट बढ़ सकती है। अगर बात करें तो शेड्यूल कास्ट के लिए 10 पोस्ट हैं और फीमेल के लिए उत्तराखंड महिलाओं के लिए 3 पोस्ट हैं। और इसी के अंतर्गत की बात करें तो जो रिजर्वेशन है, ठीक है, मैं अभी जो पूरा बात करूंगा तो आप इतना समझ लो, ठीक है, आप कंफ्यूजन हो जाओगे। शेड्यूल कास्ट के लिए 10 पोस्ट रिजर्व है और इसी के अंतर्गत तो उत्तराखंड फीमेल के लिए 3 पोस्ट है और शेड्यूल ट्राइब के लिए कोई पोस्ट इसके अंतर्गत पर रिजर्व नहीं है। अदर बैकवर्ड अगर बात करें तो ओबीसी के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 8 पोस्टें हैं और उत्तराखंड महिला अगर इसके अंतर्गत पे इस क्राइटेरिया को मतलब इसको फुल फिलअप करती है, जो भी चीज़ें हैं अन्य पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत तो ओबीसी के अंतर्गत आती है तो 2 पोस्ट है उनके लिए। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 6 पोस्टें रिजर्व है, फीमेल आती है तो उनके लिए 1 पोस्ट रिजर्व है और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 39 पोस्ट हैं और अनरिजर्व फीमेल कैटेगरी के अंतर्गत पे 11 पोस्ट रिजर्व होगी। टोटल 63 पोस्ट हैं। उत्तराखंड महिलाओं के लिए सारी जो कैटेगरीज हैं उनके अंतर्गत पर 17 पोस्ट रिजर्व है। सारे पोस्टों के अंतर्गत पे एक पोस्ट स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लिए आश्रित है। पुरुष सैनिकों के लिए टोटल 3 पोस्ट रिजर्व है, दिव्यांग के लिए 2 पोस्ट है, उत्तराखंड ऑर्फन अनाथ के लिए 1 पोस्ट है यहाँ पर रिजर्व है। टोटल 63 हो गया। ठीक है, अब बात करेंगे कर व राजस्व निरीक्षक के लिए, यहाँ पर 22 पोस्ट हैं।
और बात करेंगे तो अगर बात करें तो यहाँ पर कितनी हो गई, अनुसूचित जाति के लिए तीन पोस्ट है और अनुसूचित जनजाति के लिए एक पोस्ट है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन पोस्ट है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए दो पोस्ट है और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तेरह पोस्ट है और तीन पोस्ट है। यहाँ पर क्या होगी, फीमेल के लिए रिजर्व है, टोटल ट्वेंटी टू पोस्ट है और तीन पोस्ट है फीमेल के लिए रिजर्व है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए कोई रिजर्व नहीं है, पूर्व सैनिक के लिए एक पोस्ट रिजर्व है, दिव्यांग के लिए एक पोस्ट रिजर्व है और ऑर्फन अनाथ के लिए कोई पोस्ट है यहाँ इसके अंतर्गत पर रिजर्व नहीं है। कर और राजस्व निरीक्षक के लिए शहरी विकास विभाग के अंतर्गत पर ट्वेंटी टू पोस्ट है और इसी के अंतर्गत पे अगर बात करें तो अधिशासी अधिकारी और नगर पंचायत बेस के अंतर्गत के लिए कितनी पोस्ट है, 63 पोस्ट होगी। सारी कैटेगरी बेस हमने यहाँ पर बात कर लिया है, ठीक है। देखिए अगर बात करें तो आपके पास में बात करें तो पद का स्वरूप क्या, समूह ग के अंतर्गत पे इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन की बात करें तो bachelor degree from a university established by law in India, Bharat में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से आप क्या होने चाहिए, स्नातक उपाधि आपके पास में होना चाहिए, आप इसके लिए एलिजिबल है। अगर इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन की बात करें तो अधिकार अधिमानी अर्हता की बात करें तो अन्य बातें समान होने पर सीधी भर्ती के मामले में ऐसे अभ्यर्थी को अधिमान दिया जाएगा यदि उसने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष का जॉब किया, यदि उसके बाद उसके पास में एनसीसी का बी या सी प्रमाण पत्र, ठीक है। अगर आप क्या है कि भारत के विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक तो है तो उसके साथ में अगर आपके पास में दो वर्ष का सेना का जॉब या एनसीसी का बी प्रमाण पत्र है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो गए। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट आपकी ट्वेंटी वन होनी चाहिए, मैक्सिमम फोर्टी टू ईयर्स होना चाहिए। अगर बात करें तो आयु की गणना आपकी क्या की जाएगी, एक जुलाई 2023 के बेस में मिनिमम 21 और मैक्सिमम 42 इयर्स होना चाहिए। अगर बात करें आपका डेट ऑफ बर्थ एक जुलाई 2002 से लेकर 2 जुलाई 1981 के बीच में होना चाहिए, तब आप इसके लिए एलिजिबल है, नहीं तो नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन एज लिमिट मैंने यहाँ पर बात कर दी, वैकेंसी संबंधी इंफॉर्मेशन बात कर लिया। एक बार अभी देखेंगे इसके अंतर्गत पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, मतलब एज में छूट आपको आगे दी जाएगी, ये चीज़ भी आपको ध्यान में। नेशनलिटी बेस आप जानते हैं कि क्या चीज़ है, करेक्टर सर्टिफिकेट संबंधी एटसेट्रा जो भी चीज़ होता है आपका सही होना चाहिए, इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। और देखते हैं क्या चीज़ यहाँ पर निकल के आता है, ठीक है। बहुत सारा है, जैसे कि मैंने कहा कि फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करनी है, P S C dot U K dot G O V dot in पर जाकर क्या कर सकते हैं, आप फॉर्म इसको भर सकते हैं अपना जो चीज़ें प्रोसेसिंग के लिए। सॉलिड रूप से कैसे भरे, क्या चीज़ करें। अब देखिए फॉर्म फीस के लिए बात करें तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए टोटल एक सौ बहत्तर रुपये तीस पैसा है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए भी एक सौ बहत्तर रुपये तीस पैसा है, उत्तराखंड अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए भी एक सौ बहत्तर रुपये तीस पैसा, उत्तराखंड शेड्यूल कास्ट के लिए बयासी रुपये तीस पैसा और शेड्यूल ट्राइब के लिए कितना है बयासी रुपये तीस पैसा, ठीक है। अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए ऑर्फन अनाथ के लिए कोई फॉर्म फीस नहीं है और शारीरिक रूप से दिव्यांग के लिए ट्वेंटी टू रुपये बाईस रुपये तीस पैसा यहाँ पर क्या करना, फॉर्म फीस पे करनी। देखिए फॉर्म फीस भी आपने यहाँ पर देख लिया, ठीक है। अब देखते हैं आगे और क्या चीज़ निकल के आता है आपके फॉर्म भरने के लिए। इंपॉर्टेंट चीज़ें यही होती है कि क्वालिफिकेशन क्या है, कैसे आपको फॉर्म भरनी है, कि कैसे करके न्यू बिगनर जो है, न्यू अभी जो उत्तराखंड पीएससी बेस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए ये चीज़ें थोड़ी सी क्या हो जाती है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए अगर बात करें तो अधिशासी अभियंता के लिए यहाँ पर क्या होना चाहिए आपकी, अगर बात करें तो सामान्य हिंदी के अंतर्गत पे वस्तुनिष्ठ प्रकार के 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, hundred mark, hundred marks hundred question two hours के अंतर्गत पर सॉल्व करना है। सामान्य अध्ययन के अंतर्गत पर आपका वस्तुनिष्ठ प्रकार का है, 200 मार्क्स का होगा, 200 क्वेश्चन थ्री थ्री आवर्स के अंतर्गत आपको सॉल्व करना है। टोटल कितने हैं इसके अंतर्गत पर आपको 300 क्वेश्चन दिए जाएंगे, 300 मार्क्स का। फर्स्ट पेपर 100 क्वेश्चन, सेकंड पेपर 200 200 क्वेश्चनों का होगा। फर्स्ट पेपर के लिए 2 घंटे का टाइम और दूसरे पेपर के लिए 3 घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा, ठीक है। अगर बात करें तो सिलेबस भी बेस इसके अंतर्गत पर मैं इंक्लूड कर देता हूँ, साथ साथ में टॉपिक भी पूरा आ जाएगा। अगर लिखित परीक्षा की बात करें तो आ, यहाँ पर लिखित परीक्षा के लिए, ठीक है, वैसे तो मैं देखता हूँ अलग दूसरे वीडियो के अंतर्गत आपको सिलेबस प्रोवाइड करूंगा ताकि आप समझ सको इसके अंतर्गत पे, पहले इतना जान लो। चलिए दोस्तों, इन्फॉर्मेशन हम यहीं पे समाप्त करते हैं। अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा 2023 के लिए जो एग्जाम होना है, जो नोटिफिकेशन है अलग अलग अधिशासी अधिकारी के लिए और कर राजस्व के लिए, जो इंपॉर्टेंट आपके फॉर्म भरने के लिए नोटिफिकेशन था, शॉर्टली रूप से प्रोवाइड कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत में मैं आपको शॉर्टली रूप से सिलेबस प्रोवाइड करूंगा ताकि आपको वीडियो कंफ्यूजन और लेंदी न लगे। आज का इन्फॉर्मेशन हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत आपसे मिलेंगे। जय हिंद।